दोस्तों, मैंने अक्सर देखा है कि लोग पीछे पड़े रहते हैं Luxembourg, Denmark, Ireland, UK, Germany, इन कंट्रीज़ की तरफ दौड़ते हैं। और मैंने देखा है कि मतलब इंडिया से भी ना यही प्लानिंग सोचते हैं कि हम किसी तरीके से इन कंट्रीज़ में कैसे भी करके हम एंट्री मारें। चलो खैर मैं आपको बताता हूँ कि वो जब आ भी जाते हैं यहाँ पे तो अक्सर ये रीज़न क्यों होता है कि वो इतनी सैलरी कमाने के बाद भी मैंने देखा है बंदे फिर भी जो है ना एक एवरेज वेज के अंदर ही रह जाते हैं और ज़िंदगी में तरक्की नहीं कर पाते। मैं आपको कुछ बताऊंगा ऐसी मिस्टेक्स जो आपको नहीं करनी यूरोप में आने के बाद में, आपको किस तरह से यहाँ पे सेटल होना है, अपना करियर बनाना है और आगे बढ़ना है। तो ये वीडियो उसी बारे में है। नमस्कार दोस्तों, मैं आपको आज ये ऐसी कुछ टेक्निक्स बताऊंगा यहाँ पे आने के बाद में कि आप किस तरह अपनी इन्वेस्टमेंट्स और कर सकते हैं और किस तरह से आप अपना पूरा बढ़िया तरीके से अपना जो है सेटल कर सकते हैं लाइफ को बिना कोई लाइबिलिटी बनाए अपने सिर के ऊपर। दोस्तों दोस्तों अगर आप चैनल पर बिल्कुल नए हैं तो अपने वीडियो को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है, किसी मेरे भाई के बहुत जानकारी काम आएगी जो यूरोप आना चाहता है। यूरोप आने से पहले उसको ये वीडियो देखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। Instagram पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो, नीचे आपको Instagram की आईडी मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन के अंदर भी। इसके अलावा दोस्तों अगर आपने हमसे कोई भी सर्विस लेनी हो, कंसल्टेशन, वर्क परमिट्स या फिर उसके रिलेटेड अगर आपने कोई भी जॉब प्लेसमेंट वगैरह करवानी हो, या फिर अगर आपने कोई भी बी टू बी या कंसल्टिंग लेनी हो हमसे, तो आप नीचे जाके हमारी कंपनी का रजिस्ट्रेशन और वेबसाइट वगैरह चेक कर सकते हैं। आपको कॉल बनाने का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स में मिल जाएगा। क्लिक करना है, कॉल बनानी है, कॉल पे आने की जिम्मेदारी आपकी होगी, नहीं तो कॉल ऑटोमेटिकली कंप्लीट हो जाएगी। Thank you very much दोस्तों। सबसे पहले इस चीज़ का मैं आपको ओवरव्यू देता हूँ। एक कई मेरे भाई है ना जो मेरे से जो कॉल बनाते हैं, सबसे पहले ना उनकी एक ही डिमांड होती है, पाजी हमें ना luxembourg जाना है, हमें डेनमार्क जाना है। यार आप लोगों को कब ये बात समझ में आएगी कि luxembourg डेनमार्क में इस तरह से जॉब नहीं मिलती है। पहली रिक्वायरमेंट, मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे रहा हूँ, उसके बाद आपको मैं बताऊंगा कि गलतियाँ क्या करते हैं लोग। पहली बात तो ये है, अच्छा अगर मैंने मना कर दिया या फिर अगर किसी और ने मना कर दिया तो फिर भी उनके अंदर एक कीड़ा होता है। वो क्या करेंगे ना, वो ना कोई ना कोई ऐसे एजेंट को पकड़ेंगे जो कोई, ठीक है, इनसे पैसे भी ज़्यादा ले रहा होगा, ठीक है, दस पंद्रह लाख रुपए इनसे फीस एक चार्ज करेगा, है ना, पे आफ्टर वीज़ा के नाम पे। और फिर जाके, पहली बात तो मैं आपको बता दूं, पे आफ्टर वीज़ा का चक्कर जो है ना, मैं आपको बताता हूँ कि यूरोप के अंदर ये ये जो ये सब जो चीज़ें हैं ना, ये सब स्कैम है, कुछ नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। जॉब प्लेसमेंट्स होती हैं लेकिन ये सब चीज़ें कभी भी नहीं होती हैं। मैं बताता हूँ आपको अभी क्या होगा ना कि उसको किसी भी तरीके से ना वो अपना जुगाड़ लगा के ना luxembourg मान लो पहुँच भी गया, ठीक है, मान के चलो अगर पहुँचा तो वो पहुँचेगा अनस्किल्ड वीज़े के ऊपर। अनस्किल्ड वीज़ा क्या होता है, एक नॉर्मल जैसे कोई होटल के अंदर वेटर है या फिर नॉर्मल कोई बंदा जॉब कर रहा है, आ, कोई वेयर हाउस के अंदर है कुछ, ठीक है, सैलरी मिलेगी उसको ढाई से तीन हज़ार, ढाई से तीन हज़ार सैलरी जो मिलेगी उसकी, उसकी सैलरी ऑन पेपर अगर होती है मान लो चार हज़ार, आधा तो टैक्सी कट गया उसका, बाकी उसका रहने खाने का, ठीक है, वो कर कर आके कैसे भी करके वो सोचता है चलो ठीक है मैं दो हज़ार यूरो तो बच ही रहे हैं। अब यहाँ पे सबसे बड़ी गलती लोग पता क्या करते हैं, मैं बताता हूँ आपको। भाई बंदा क्या करेगा ना, बंदा करेगा शॉपिंग है, यहाँ पे कोई नई चीज़ आई है वो ले ली, ठीक है, कोई आ, कोई अपना नया ट्रेंड आया वो ले लिया, ठीक है। अभी मैंने देखा आजकल क्या चल रहा है यहाँ पे कि लोग क्या करते हैं, बहुत सारी किश्तें लगवा लेंगे अपने सिर के ऊपर। यहाँ पर सैलरी होती है उनकी दो हज़ार यूरो, वो सोचते हैं कि यहाँ पर हम आ गए हैं, चलो एक काम करते हैं, अब तो हमारे पास में सब कुछ हो गया है, हम लेते हैं अपना जो है ना फ़ोन किश्तों पे ले लेते हैं बिल। क्योंकि यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ, यूरोप में ना हर चीज़ आप लिटरली किश्तों पे ले सकते हो, हर चीज़। बाहरी कंट्री में ऐसा ही होता है, हर चीज़ आप लिटरली यूरोप के अंदर किश्तों में ले सकते हो, घर से लेकर गाड़ी तक, गाड़ी से लेकर फ़ोन तक, आपकी पूरी ज़िंदगी किश्तों पे हो सकती है यहाँ पे अगर आप चाहो तो। अब बंदे क्या करेंगे ना, सबसे पहले उनके दिमाग में ना एक क्रेजीनेस आएगी, क्योंकि देखो जो बंदों ने पीछे बिल्कुल भी अगर कुछ नहीं देखा होता ना, तो वो क्या करते हैं, यहाँ पे आके उनकी सैलरी लगती है दो हज़ार यूरो, उनको लगता है हमने आज तक इतना पैसा कभी ज़िंदगी में नहीं कमाया, ठीक है। मैं कुछ बंदों को बात बता रहा हूँ, वो सहमत भी होंगे मेरी बात से, बता रहा हूँ मैं। भाई यहाँ पर आएंगे, सबसे पहले आके ले लेंगे नया आईफोन, नया आईफोन ले लिया, ठीक है। चलो मान लो अगर आपका कोई पीछे घर बार है, कोई बिजनेस आपका तगड़ा चल रहा है, फिर तो चलो कोई नहीं, बात समझ में आती है, आप करो ऐसे, कोई बात नहीं भाई, आपका पीछे कुछ है। लेकिन जिनका कुछ नहीं है, जिन्होंने यहाँ पे ही कमाना है और यहाँ पे ही फिर वो उन्होंने इन्वेस्ट ही करते हैं, यहाँ पे घर पे कुछ नहीं भेजा, और ऊपर से क्या करते हैं, आईफोन ले लिया, किश्तों पे उन्होंने गाड़ी ले ली, किश्तों पे घर ले लिया यहाँ पे। अब वो एक जो पड़ जाएंगे ईएमआई ट्रैप के अंदर। अभी आपने देखा पीछे कनाडा में क्या हुआ, बहुत सारे स्टूडेंट्स साथ में क्या हुआ, अभी आपको पता है कनाडा में क्या चल रहा है, आपको खुद पता है, बताने की जरूरत नहीं है, वीडियोस आपने ऑलरेडी देखी होंगी। ये इतना सा, ये इतना ज़्यादा जो है ये प्रॉब्लम क्यों हुई, क्योंकि वहाँ पे जॉब्स की स्कैरसिटी हो गई, क्योंकि वहाँ पे बंदा इतना ज़्यादा आ गया। बंदा जब आ गया तो उनका पहले क्या था, एक दिखावे वाली ज़िंदगी। अगर आप यहाँ पे आके अगर आप दिखावे वाली ज़िंदगी करोगे, अगर आप ये सोचोगे कि यार मेरे को पड़ोसियों को दिखाना है, उसके लिए मेरे पास में गाड़ी होनी ज़रूरी है, मेरे पास में आईफोन होना ज़रूरी है, मेरे पास अच्छे कपड़े पहनने ज़रूरी है, ठीक है, अच्छे कपड़े पहनने के लिए या फिर अच्छे फ़ोन्स वगैरह ये सब, ठीक है, घर वगैरह लेने दिखाने के लिए ना, मतलब वो रिश्तेदारों को अपने इस तरह से वो क्या करते हैं कि वो अपने आप को एक ईएमआई ट्रैप के अंदर यहाँ पे पूरा फंसा लेते हैं। अब इससे बचने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहली चीज़ है अपना दिमाग जो है ना एक तरह स्ट्रेट रखो। आप अगर ये सोचते हो कि यार यहाँ पे आके सबसे पहले तो मैं ना जो है अपनी चीज़ें ले लूँ, फिर तो आप यहाँ पे आके फंस जाओगे। आप कमाते रहोगे, चाहे दो हज़ार कमाओ, तीन हज़ार कमाओ, चार हज़ार भी कमा लोगे ना, एंडलेस है, क्योंकि उनके ऊपर मॉर्गेजेस इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा होता है। और आप जब इसमें फंस जाते हो एक बारी, इनका इनका जो है ना बैंक्स का यहाँ पे चक्कर यहाँ पे यही होता है कि आपको फंसाना है ट्रैप के अंदर। एक बार आप फंस गए इसके अंदर, उसके बाद में आप इनके हो गए गुलाम। फिर उसके बाद में आप इंडिया में कमाओ, यहाँ पे कमाओ, कोई फ़र्क नहीं है। अब आपको इसके बजाय क्या करना चाहिए यार, मेरी आपको सलाह यही है, लड़के और लड़कियां दोनों ध्यान से सुने जो यूरोप में हैं या यूरोप से बाहर हैं, अभी आना चाहते हैं यूरोप के अंदर। अगर आप यहाँ पे स्टूडेंट वीज़े पे या वर्क वीज़े पे, किसी भी तरह के वीज़े पे अगर आप यहाँ पे आ रहे हैं, सबसे पहले तो जो बंदे आ रहे हैं स्टूडेंट वीज़े पे, जर्मनी, फ्रांस वगैरह, कहीं ना कहीं इटली वगैरह स्टूडेंट वीज़े पे आ रहे हैं, उनके लिए पहले बताता हूँ। सबसे पहले तो अपनी पढ़ाई के साथ साथ में ना अपने ऊपर एक ऐसी स्किल लेके आओ, लैंग्वेज मतलब जो है सीखो, या फिर आईटी की कोई स्किल सीखो, कोई कोर्स करो छोटे छोटे, जिससे आपको कम से कम थोड़ी बहुत ये हो कि एक स्किल्ड जॉब मिले। अनस्किल्ड जॉब के अंदर सारी ज़िंदगी आप काम नहीं कर पाओगे। थोड़ा टाइम काम करो स्किल्ड जॉब के अंदर, उसके बाद आपका जो है ना आपको बहुत अच्छी जॉब स्पॉन्सर हो जाएगी, फुल टाइम वर्क आपको मिल जाएगा। जब आपको वो मिल गया, थोड़े बहुत पैसे जोड़ो, उसके बाद अपना खुद का कोई ना कोई काम करो, ठीक है। कुछ ना कुछ, कुछ भी सोचो, खुद का अपना काम करो। लाइबिलिटीज़ मत बनाओ ज़्यादा से ज़्यादा, ईएमआई वगैरह किश्तें वगैरह मत लो, वही चीज़ लो जो ज़रूरी है। कपड़े पुराने पहन लो, कोई दिक्कत नहीं है, कपड़े जैसे मर्जी पहन लो, कोई आपको जज नहीं करने वाला। आपने आज कपड़ा या आपने आज चीज़ ले ली ना, उसका शौक आपको दस दिन के लिए रहेगा, पंद्रह दिन के लिए रहेगा, उसके बाद में आपको वो चीज़ से बोर हो जाओगे आप, आपका बिल्कुल मन नहीं करेगा। इससे बेटर है उस चीज़ में इन्वेस्ट करो जो आपको मल्टीप्लाई करके आगे देगी। जैसे कि आपका कोई ना कोई बिजनेस हो गया, जैसे कि कुछ ना कुछ आपने इन्वेस्टमेंट कर ली, शेयर्स खरीद लिया, कुछ भी हो गया, जैसा भी आपको सही लगे, वो आपकी मर्जी है आपको क्या करना है। लेकिन अगर आप ये सोचते हो, जैसे मान के चलो अगर नया आईफोन निकला, ठीक है, नया आईफोन आपने ले लिया, एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, आईफोन के बजाय आईफोन का शेयर खरीदो। लोग आईफोन लेते हैं, आप शेयर खरीदो उसका, अगले साल उसका जो इन्वेस्टमेंट आपका डबल हो जाएगा। डबल ना भी हो, कुछ ना कुछ आपको जो है रिटर्न मिलेगा। ये मेरी आपसे जो है ना एक तरह की आपको सजेशन मैं दे रहा हूँ, ठीक है। ये अपने अपने तरीके से किसी मेरे भाई ने सोचना है, वो जैसे मर्जी इसको ले सकता है। ये मैं आपको कुछ टिप्स बता रहा हूँ जिसके बेसिस पे स्टूडेंट जो है यहाँ पे आके किस तरह सेटल हो सकते हैं और अपने आप को आगे बढ़ता हुआ देख सकते हैं। अब उन भाइयों के लिए बात करूँगा जो वर्क परमिट पे आते हैं। वर्क परमिट पे आने के बाद में सबसे बड़ी गलती वो क्या करते हैं, उनको जॉब पसंद नहीं आ रही होती। ब्लू कॉलर जॉब पे आते हैं, फैक्ट्री वर्क करते हैं, कोई ना कोई छोटा मोटा काम कर रहे होते हैं ना, उनको ये होता है हाय पैसा हाय पैसा, पैसे के पीछे भागना है। ये गलती मत करो, अपने एम्प्लॉयर के साथ बना के रखो, थोड़ी बहुत सेविंग करो, सेविंग करने के बाद में अपने पैर पक्के करो। वो भी यही गलती करते हैं, यहाँ पे ईएमआई के चक्कर में फंस जाते हैं कि चलो जॉब तो आई है, कोई टेंशन नहीं है। जॉब का कोई भरोसा नहीं है आपकी यूरोप के अंदर, पहले मैं आपको बता दूँ, क्योंकि यहाँ पे जॉब होती है कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे, आज है कल नहीं है। कॉन्ट्रैक्ट आपका एम्प्लॉयर रिन्यूअल करेगा या नहीं करेगा वो उसके ऊपर डिपेंड करता है, आपके ऊपर नहीं। अगर आपको छः महीने का कॉन्ट्रैक्ट मिला है, बारह महीने का कॉन्ट्रैक्ट मिला है, आपकी जॉब कभी परमानेंट नहीं है जब तक आपको परमानेंट कॉन्ट्रैक्ट नहीं मिलता। कोशिश ये करनी है मेरे भाइयों ने जो वर्क परमिट पे आ रहे हैं, पक्का कॉन्ट्रैक्ट पहले तो अपने एम्प्लॉयर से लेना है, क्योंकि उसके बेस पे बहुत कुछ हो जाता है। पक्का कॉन्ट्रैक्ट लेने के बाद में आपने भी इसी तरह की इन्वेस्टमेंट्स के बारे में सोचना है छोटी छोटी, अपनी होम कंट्री में या यूरोप में। होम कंट्री में कीजिए, ज़्यादा बेटर है, क्योंकि वहाँ पे आपको सस्ता पड़ेगा। अपना कोई ना कोई छोटा मोटा कुछ ना कुछ सोचिए, अपने खुद के मालिक बनिए, तब जाके आप यहाँ पे कामयाब हो पाएंगे। सिर्फ अगर आप ये सोचेंगे कि मैं यूरोप में आके किसी भी तरीके से अगर जॉब करके पैसे कमा के ईएमआई पे चीज़ें लेके अगर मैं एक अमीर बन रहा हूँ, तो वो आपकी गलतफहमी है, क्योंकि वो आप दिखावे के लिए अमीर बन रहे हैं, किसी के दिखाने के लिए आप अमीर बन रहे हैं, किसी को अपने रिश्तेदार को जलाने के लिए अमीर बन रहे हैं। अपने लिए आप खुद से पूछिए आप कहाँ स्टैंड करते हैं।
दोस्तों कमेंट्स में मुझे नीचे बताइएगा कि आप कहाँ से मेरी वीडियो को देख रहे हैं और अभी आप क्या सोचते हैं, आपका क्या विचार है, जो भी मैंने आपको बताया, आपको क्या लगता है कि ये सही है या गलत है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है किसी मेरे भाई ने, किसी मेरे भाई के साथ में जो आने की कोशिश करना चाहता है यूरोप, यहाँ भी ट्राई कर रहा है या फिर पहुँच चुका है, उसके बहुत काम आएगी जानकारी। Instagram पे मुझे फॉलो कर सकते हो मेरे से कनेक्ट करने के लिए, किसी भी सर्विस के लिए यूरोप में, यूरोप से बाहर, वर्क परमिट्स, जॉब प्लेसमेंट्स या फिर tourist visa counselling, B to B counselling. नीचे जाके आप कंपनी का सारा डिटेल्स जो है मेरी चेक कर सकते हो, वेबसाइट मिलेगी आपको और कॉल बनाने का रास्ता भी आपको नीचे मिल जाएगा। ईमेल भी आपको कंपनी के नीचे मिल जाएगी। ईमेल करेंगे तो आपको मेरा टीम मेंबर जवाब देगा, कॉल बनाएंगे तो आपकी मेरे साथ डायरेक्टली बात हो जाएगी। कॉल पे आने की रिस्पॉन्सिबिलिटी कोरली आपकी होगी, अदरवाइज कॉल कंप्लीट हो जाएगी। दोस्तों मिलता हूँ आपसे किसी और शानदार अगले कंटेंट के अंदर, तब तक के लिए अपने भाई को दुआ में याद रखिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। Bye bye.